जोहार और भी राहे में आप सभी का स्वागत है मैं हूँ आपकी साथ निदीक कुमारी अक्सर बारवी के पढ़ाई करने के बाद एक बड़ा कंफ्यूजिंग सा फेज आ जाता है क्योंकि काउंस्लिंग जादा हुई नहीं रहती है तो हमें समझ नहीं आता कि कौन सा करियर ओप्शन चुनना चाहिए इंजीनियरिंग में जाएं या फिर मेडिकल करें कुछ में स्टीम है कई बार कितने अनिक्स्टोड ऐसे एरिया होते हैं जिसके बारे में हमें नॉलज नहीं होता तो अगर शायद कुछ इंट्रेस्ट रहा भी हो फिर भी जानकारी की कमी की कारण हम वहां पर कोशिश नही है कि हम आप तक हर वो करियर ऑप्शिंस जो फिलहाल अवेलेबल हैं जिस तरीके से डिवलाप्मेंट के साथ नहीं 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 अपॉचनिटी जो ओपन हो रही है उस सबसे हम आपको मुखादब कराते रहें आज और भी रहें कि इस कड़ी में हम चर्चा करने वाले हैं कि क्या कुछ करियर अपॉचनिटीज है इसमें गर्मेंट जॉब्स भी कैसी हैं इसमें सब पर हम चर्चा करेंगे चर्चा करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौझूद है नाशनल लॉइनवर्सिटी के एसिस्टेंट प्रफेसर अबिंद्र पाथक सराप का हमारे कार इस फील्ड को किस तरीके से समझाएंगे लॉइ अज़ अज़ पिछले दस बीस साल में काफी बदला है जैसे पहले यह होता था एक बड़ा जैसे आप कहीं क्लिसे होता था कि जो कुछ नहीं कर पाया तो वो लॉइ में आता था था बट नाव तिंक्स आप चेंज यह लॉइर के अलावे आप बहुत कुछ है जो आप बन सकती है जैसे जुडिसिरी है, टीचिंग है, कॉर्परेट है, लॉफरम्स हैं, अलग-अलग कंपनीज में इन-हॉस लॉयर्स होते हैं, लॉफिसर्स होते हैं, यह जो दायरह है काफी बढ़ा है इधर पिछले 15-20 सालों और खास करके नैशनल लॉफिसर्स के आने से काफी अच्छे टैलेंटेड बच्चे, जो सिरियस हैं लॉफ के प्रती, वो लॉफ में आ रहे हैं और अच्छा कर रहे हैं, तो अभी काफी अच्छा समय है लॉफ करने के लिए, अभी जैसे बोर्स का भी टाइम चल रहा है, जो बारवी की पढ़ाई कर रहे हैं जो बच्चे और उने law में इंट्रेस्ट है, तो किस तरीके से क्या कुछ entrance exams होते हैं, जिसकी थूरू बच्चे अप्लाई कर सकते हैं, जैसे जितने भी national law universities हैं, लगभग 25 के आसपास law universities हैं, तो उनके लिए CLAT exam होता है, common law admission test, तो उसके ल जरूरी है, law की पढ़ाई जो है, English के थूरू ही है, प्लस क्या है कि एक general awareness, और थोड़ा बहुत एक paper होता है, legal reasoning, ताकि आप lawyer बनने वाले हैं, तो होता है expectation कि आपका reasoning process है, वो उस level का होगा, जहां कि आप as a lawyer, as a judge कुछ अच्छा कर पाएं, भीन भीन परकार के cases आते हैं, facts हैं, कभी के भी ऐसा case आता है, यह बड़ा challenging है, कैसे करें, कैसे decide करें, तो उसमें यह होता है कि अगर आप, आपका reasoning power अच्छा है, तो you can deal better, तो यह legal reasoning की थोड़ी पढ़ाई करें, English basic है, और बस यह current affairs और यह सब, अच्छा, जो CLAD के aspirant है, वो CLAD के website पे जाएं, वहां पे स अब previous years का question paper है, वो देखें, ताकि एक idea बनाएं कि अगर इस exam के लिए appear होना है, तो क्या-क्या prerequisites है, क्या-क्या ज़रूरी तयारी जो है, वो करना चाहिए, तो उसमें यह है, English है, legal reasoning है, कुछ maxims होते है, maxims, जैसे law में क्या है, law तो generally English में पढ़ाते है, लेकिन उसमें ब criminal law में अगर कोई crime करता है, तो कहा जाता है, कि he should have mensaria, mensaria एक Latin term है, तो उसमें गिल्टी माइंड, कि अच्छा, आपका mind में तो कुछ guilt, you had some bad intention, तो वो कुछ basics जो है, वो पढ़ के रखने चाहिए, मतलब not in detail, यह entrance purpose के लिए, बाद में तो आपको lawyer बनना ही है, पांच साल है, लेकिन यह basic सही है, सब जानना जरूरी है, बलकुल, एक बार आसानी हो गया, अगर इंविंट exam में भी और उसके बाद जबाद एक बार in कर जाते हैं, होता है, बहुत सारे guide book है, reading material है, online, offline, available है, तो यह ideal time है, exam कि 6 महीना पहले भी थोड़ा बहुत देखना सुरू करें, एक बार आप law में ले रहे हैं, या फिर कुछ एक common LLB और LLM, ने, LLB है, graduation course है, उसके बाद LLM है, for academics, post graduation course है, अच्छा, LLB में क्या है, कि कई जगा है BLLB है, कई जगा है BLLB honors है, तो BLLB honors course में क्या होता है, कि अलग-अलग specialization होता है, जैसे आपका corporate law में specialization हो गया, constitutional law म में हो गया, तो ये depend करता है, ये पांच साल के वो जो duration है, उसमें इतने सारे papers हैं, कि अगर आप धंग से पढ़ लें, अगर पांच साल धंग से पढ़ें, तो फिर जो भी option है, carrier option law में आप चूच करना चाहिए, judiciary है, corporate है, litigation है, teaching है, तो you will do well, आपका horizon एक बड़ा हो जाता ह क्योंकि जो syllabus है, वो यतना wide है, और comprehensive है, कि अगर धंग से आपांच साल बिता हैं वहाँ पे, अच्छा, ये भी है कि traditional law schools जो होते थे, उससे हटके law universities में, exposure बहुत है, mood courts हैं, mood courts मतलब कि जहां कि आपको सिखाया जाता है, कि how it happens in courts, कि आपको एक case दिया जाएगा, और case को प्यार करना है, आप एक party हैं, कुछ एस तो एक opposite party है, फिर जो teachers होते हैं, वो judge बनते हैं, अच्छा, फिर आपको train किया जाता है, कि this is how it happens in courts, तो भी बड़ा interesting है, seminar है, conferences है, अच्छा, जो semester break होता है, तो उसमें बच्चे जो है, internship के लिए जाते हैं, senior advocates हैं, lower courts हैं, तो ये प profession का, तो वहां पर prepared हैं, provided कि आप 5 साल धंग से वहां पर उस time को utilize करें, जो आपको है, मतलब मिला है, एक तुसर हमने CLAT पर चार्चा की, लेकिन कई बार ऐसा होता है, कि अगर ये exam में सो गया, या फिर जो बच्चे हैं, अलग अलग exams prepare करना चाहरे हैं, तो क्या कुछ और भ global law university है, और भी है, दिली में है, Bennett university है, South में Christ है, तो बहुत सारे universities है, private universities है, private law schools है, जहां बच्चे जा सकते हैं, ऐसा नहीं कि CLAT में अगर अच्छा नहीं हुआ, तो it is the end of the route, आप जा सकते हैं, और भी option है, ये होता है कि थोड़ा सा, you will have to pay little more, आच्छा, हां पर जो है, फी है, थोड़ा जादा है, compared to law schools, but है option है, अच्छा, इसके अलावे ये भी है, कि कुछ traditional, traditional in the sense, जो law school के पहले वाले जो इन्वेसिटी देपार्टमेंट या law school से जैसे, बहु में law school है, दिली इन्वेसिटी है, तो इन सब में भी बतलब पढ़ाई जो है, बहुत अच्छी है तो आप जा सकते हैं, जैसे बाकी fields में ऐसा होता है, कि कुछ तो ऐसे होते हैं, जिन्हें 12 के बाद भी दमाग मनाने में problem हो जाती है, कि कहां पर या फर किस field में जाए, लेकिन कुछ बच्चे सर ऐसे होते हैं, जो एक्तम early जिन्होंने decide कर लिया है, तो माले जे 10 का एक बच जो शायद आगे जाकर उसके लिए beneficial हो सकता है, जैसे पहला तो यह है कि इंग्लिस बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि आपको केसे पढ़ने होते हैं, अच्छा इंडिया में केसे होते हैं, 200 पेज, 600 पेज, 1000 पेज के, प्लस सारे books जो हैं इंग्लिस में हैं, अच्छा इंग्लिस में हैं, तो इंग्लिस बहुत अच्छा होना चाहिए, अच्छे books जो हैं इंग्लिस में available हैं, वो तो पहला requirement है, दूसरा यह है कि जब 5 years L.L.V. में जाते हैं, तो शुरुवाती जो एक-दो semester है, वहाँ पे आपको history पढ़ना होता है, economics पढ़ना है, philosophy पढ़ना ह है, तो उस हिसाब से अगर कोई arts opt करें, तो वह ज्यादा अच्छा, arts में जैसे economics है, history है, psychology तो सहाथ कमी बच्चे पढ़ते होंगे 11-12 में, लेकिन अगर वह भी कर लें तो बहुत बढ़ी है, अगर आप बनते हैं and you are good at reading others mind, तो बहुत बढ़ी हैं तो बहुत बढ़ी है, अच्छी में नाशनल लाओ अधिमर्स ती में भी टीच psychology तो psychology है, philosophy है, history है, economics है, तो यह थोड़ा सा ज्यादा अच्छा होता है, इट गिपस यवन एज, बाकी लोह से, अच्छा है वैसे जो commerce करके जाएंगे, उनको भी थोड़ा सा बाद वाले semester में थोड़ा सा फैमिलिया मेरे हिसाब सी है कि थोड़ा सा आर्स पढ़ने से होता है, जैसे I was a science graduate, तो हुआ कि I did science and then I went to Delhi University, वहां पर था कि suddenly सब कुछ है कि alien type है कि कैसे पढ़े क्या पढ़े है, जो लोग history, philosophy पढ़ के आया था, literature में जिनका था, so they had an age, तो फिर होता है कि बाद में आपको catch-up करना पढ़ता है, you compete with others and then you catch-up, तो उसमें काफी help मिल जाती है, starting push आपको थोड़ा मिल जाता है, you feel very comfortable, you feel very familiar, you do not feel like face out of water, और एक ऐसा सब कुछ अलग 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 है, वैसा नहीं होता है, you feel very mentally settled, तो वह है, क्योंकि जुतना हमने सुना है law में, तो हमने का नहीं कि एक idea है कि lawyer होगा, लेकिन एक बच्चे ने जब law की पढ़ाई कर ली है, तो उसकी बाद फिर क्या कुछ career opportunities है उसके पास, अच्छा, एक बार अगर वह law कर चुका है, LLB का degree, then he can go in litigation, litigation, courts में lower court है, constitutional courts हैं, high court, supreme court, वहाँ senior के अंडर काम करें, कुछ दिन काम सिखें, उसके बाद खुद का practice कर सकते हैं, तो भी काफी lucrative है, अच्छा, lower courts में, district judiciary में, अच्छे lawyers की बहुत कमी है, तो वहाँ जा सकते हैं, वहाँ भी काफी अच्छा scope है, एक है ये condition की आपको prepared रहना होता है, कि litigation की initial years में, teach theoretical things, cases के बारे में, सब कुछ है, moot court है, सब कुछ है, फिर क्या होता है, कि जब आप जाते हैं, फिल्ड में, कुछ तो फरक पड़ता ही है, जैसे एक पुरा ना, वह English में कहा होता है, कि there are many a slip between cup and the lip, कुछ है जो कि law schools और court room में, कुछ है, जो आप वहाँ जाके ही सिख पात जजज को समझे, उस process को समझे, तो यह है, litigation है, अच्छा, दूसरा option है कि judiciary, we need good judges, तो judiciary बड़ा च्छा option है, हर स्टेट का अपना एक्जाम होता है, judicial services exam, तो उसकी तियारी कर सकते हैं, बच्चे, क्योंकि जैसे we need good lawyers, we need good judges also, in fact we need good people in all spheres, so यहां भी है कि judges जो है, मतलब अगर law school से आएं, तो अच्छा है, जैसे कल ही, मारत के मुखी ने आए इस जो है, जस्टिस चंदर रचूड, तो उनका वही था कल के speech में कि law school में जो बच्चे हैं, अगर वो आएं, judiciary में, तो ज्यादा अच्छा होगा, मतलब it will improve the quality, यहने की quality खराब है, but it will become even better, और भी तो उस हिसाब से judiciary बड़ा अच्छा option है, आच्छा, judiciary के त्यारी के लिए भी है कि पांस साल जो है, जैसे law में दो type, दो division है, substantive law और procedural law, तो substantive law में है जो ऐसा law जो आपके rights duties related है, दूसरा होता है procedural law, जो कि court procedure, जैसे मा लिजे कि कोई case होता है, तो कैसे case file करना, FIR, bail और यह सब procedural law है, तो दोनों की तयारी बड़ी अच्छी से करें, बतला है, procedural law पर उनका पकड़ होना बहुत जरूरी है, substantive law में भी कुछ core subject है, जैसे criminal law है, family law है, property law है, इसकी तयारी बड़ी अच्छी से करें, वो पांस साल के दोरान, तो they will be well prepared for judiciary, third option यह है कि अगर किसी का मन लगता हो corporate में है, so they can go in corporate, corporate भी बहुत अच्छा option है, यह थोड़ा सा वो, जो local courts का होते है, dust environment भाग दो, उस से हटके आप corporate एक महाल में बैठे है, वहाँ पे, but you have to work out, वहाँ भी है, it's like a hard life, you have to be prepared कि मेहनत करना है, तो महाँ पे आप आप contract drafting है, और भी जो काम है, जैसे advising है to the clients, या legal research करना हो for a particular case, तो वो सब तो काम करना ही होता है, अच्छा, आज कल क्या हुए, एक बड़ा अच्छा option है P.S.E.S. में, कि वहाँ पे है कि based on the client ranking, you can go in P.S.E.S. also, N.G.C., B.H.E.L.E.S. में, तो उस में ही बड़ा अच्छा है, कि law officer है, आप वहाँ पे, it's a very normal life, different from litigation, तो यह बड़ा अच्छा option है P.S.E.S. में, बिलकुल, अब मिच लगता, P.S.E.S.E.S. में, आपकी क्लाट के ranking के basis पर यह बड़ा है, कि पहले होता है कि LLB के बाद क्लाट दे के आप LLM में जाए, LLM करें, academics में जाए, लगन अब यह है कि क्लाट का अगर score अच्छा है, so then you can get your job also in P.S.E.S.E.S.E.S.E.S.E.S.E., तो व यह बड़ाए करनी है, तो अगर उनके पास already किसी field की graduation है, क्या वो LLM कर सकते हैं, या फिर क्या जादा बेटर होगा वापस से आपको भी ये ग्राजुवेशन लॉट की फिल्ल में ही करना होगा और उसके बाद आप जाए पी जैसे मेरा एक्जामपल है, I did B.H.C करने के बाद ये था क्या करना है तो ये आया कि लॉट करते हैं लॉट करने के लिए उस समय भ फ्रीटी ये दो फिल्ल और वहाँ है वहाँ अच्छा ऑप्शन है तो फ्री ये ज रॉस्ट्री जैसे करने के बाद कोई हैं ये स्ट्रीम हो साइने, आर्स, क्यूमर्स कोई हो, फ्री ये लडी कर सकते हैं इन आफ्टर दू ये रॉगिश्य के लिए तो बैसिकली आपके ब यह दो रास्ते हैं, एक 5-year LLB, एक 3-year LLB, 3-year LLB कर सकते हैं, graduation के बाद, 5-year LLB कर सकते हैं, class 12 के बाद, लेगन दियारोन equal footing, कोई दोनों में अनतर नहीं है, दोनों judiciary के लिए equally eligible है, corporate के लिए equally eligible है, litigation के लिए equally eligible है, कर सकते हैं, बिल्कुल यह option है, कि आप हर stage पर आपके लिए option है, 12 stage पर कर रहें या फिर graduation stage पर कर सकते हैं, एक जो जब हम career की बाद करते हैं, सबसे important चीज एक दिमाग में होती है, होती ही salary, बच्चों के दिमाग में रहता है, चार साल पढ़ाई करनी है, तो फिर उसकी बाद जब मैं बाहर निकलू, तो मेरे लिए opportunity क्या होगी, अगर आपने law की पढ़ाई की है, तो क्या कुछ average salary भी हो सकता है, जब बच्चे expect कर सकते हैं, Depend करता है इस बात पर कौन सा area आप चुछ करते हैं, मान लिजे कोई judiciary में गया तो एक fixed salary है, बहुत बढ़ियाँ salary अच्छा है, प्लस और भी बहुत सारा perks है, जो you can enjoy, प्लस litigation में क्या है कि शुरुआती दौर में जैसे lower court में है, तो थोड़ा सा struggle है, but once you are settled, तो वहां भी बहुत अच्छा है, बतलब बहुत सारे lawyers हैं, करोर्स they are earning, अच्छा, high court है, supreme court है, तो वहां पे कुछ दिन अगर आप महनत करें, कुछ दिन तो वहां पे और भी scope है, supreme court है, बहुत सारे senior advocates है, so they earn lakhs per day, तो वह भी है, अच्छा, teaching में है, तो there also you have a very good handsome salary now, so you can come to teaching also, so salary wise, you need not worry, ठीक है, अच्छा salary है, practice में है कि आपको थोड़ा सा patience रखना होता है, but then you have a very bright future in litigation practice में, तो यह है, और जास आपने का कि आप कितना उसमें efforts लगा रहे हैं, efforts plus यह है कि knowledge sales, अगर आपका knowledge अच्छा है, तो जो भी client आपके पास आएगा, या कोई company आपको employ करें, तो he will employ you for your knowledge, उसको आपका काम करवाना है, उसको आपसे case जितना है, काम करवाना है, तो knowledge is the bottom line, भले ही आप top tier, किसी law school से graduate हैं, लेगिन आपका वो knowledge जो level है, या आपने 5 साल मेहनत नहीं किया है, वहाँ उतना knowledge नहीं है, then it will be problematic, क्योंकि बहुत ही competitive environment है, हर साल 25 लगबग law schools हैं, तो हर law school से कम से कम 100-200 बच्चे तो pass out होते ही हैं, प्लस private law schools हैं, private colleges हैं, traditional universities के department हैं, तो बहुत सारे बच्चे में हाजारों के संख्या में, every year they are coming in market, और वहाँ पर knowledge sells, knowledge होना बतलब procedural law, substantive law, अगर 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 आपका knowledge pool अच्छा है, then you need not worry, you will get money, काफे अच्छे साथ, अगर हम जहारकन की बात करें, तो यहां पर जब बच्चे हैं, उनके लिए क्या कुछ opportunities हैं, सबसे पहले हम education की बात करते हैं, तो education के मामले में, law के शेतर में, उनके पास क्या कुछ opportunities हैं? जैसे पढ़ाई के district से, universities के district से, तो एक तो रांची में है, national university of study and research in law, a law school है, तो national law university है, तो यहां CLAT के थूरे admission है, अच्छा, इसके अलावे छोटा नागपूर law college है, वहां पर three years LLBA, graduation के बात जा सकते हैं, प्लस क्या है कि जैसे हजारी बाग में, धनबाद में, बोकारो में, जमसेदपूर में भी law colleges हैं, तो वहां भी बच्चे जा सकते हैं, लेकिन वहां पर three years LLBA है, graduation के बाद जा सकते हैं, अच्छा, अब national law university रांची में है, 12 के बाद जा सकते हैं, five years course है, LLM है, PhD है, इन रांची, national law university रांची is a good option, तो वहां जा सकते हैं, यहां पर बच्चे काफिशे हैं, MET भी है, MET university भी है अब रांची में, तो private universities हैं, national law universities हैं, colleges हैं, हैं option है, एक जो हमारे साथ मुझे लगता है, इंडिया में जेनरल यह चीज है कि हम government job से थोड़ा हमारा जादा fascination होता है, हम कुछ भी field में पढ़ाई करें हम लगता है कि government job मिल जाए तो थोड़ा जादा निश्चीनता हो जाती है, law में अगर government jobs की बात की जाए तो यहां पर क्या options हैं, law में जैसे judiciary हैं, P.S.U.s हैं, academics हैं, तो अगर किसी बच्चे ने law में अपनी पढ़ाई complete कही है और अब उसे academics की फील में जाना है, तो क्या कुछ तयारी है, क्या exams यहां पर कैसे अप्रप्रप्रेशन होता है, यहां पर लेलेम का कॉर्स होता है, जो करने के बाद आप NET कीजिए, नेट क्वालिफाई या फिर PhD करने के बाद, लेक्चरर या असिस्टन प्रोफेसर के लिए eligible है, LLM admission लेने के लिए भी CLAT का exam होता है, जैसे undergraduate graduation के level पर CLAT है, 12 के बाद, वैसे 5 years LLB के बाद भी CLAT exam है, for LLM, तो उसमें भी क्या है कि अगर आपकी पढ़ाई अच्छी है, पांच साल में जो कोर्स रहा है LLB का या 3 years LLB में, तो कुछ basic paper है, 5-6 paper है, जिस पे थोड़ा सा पकड़ अच्छा है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, इंट्रेंस exam होता है, वह CLAT के साथ ही होता है, एंडर्गाजवेट के साथ ही, तो आप ठीक है, then you are through. किसी भी शेत्में साथ जब पढ़ाई करने जाते हैं, ऐसे भी तो हमें कहा जाता है कि कुछ चीजें हैं कि जरूरत पढ़ सकती है, और तयार कैसे रहना है, उनको भी नहीं सरमाने चाहिए, कि कि law you have, you are working among people, तो वहां भी है कि every day you have to deal with clients, clients है, different cases है, आपका दीन पब्लिक में ही बित्ता है, you are a lawyer, you are a judge, you are in PSU, कहीं भी है, you are living a public life, तो यह है कि, अच्छा दूसरा कहा है कि initially it is very, not initially, you should like hard work, कि अगर hard work आपको पसंद आप enjoy करती है, कि हाँ आपको पसंद है hard work करना, कि दिन पर court में रही है, सामको client dealing कीजे, फिर उसके बाद आपको drafting भी करना है अगले दिन के लिए, प्लस क्या है कि आपको updated भी रहना है, Supreme Court and High Court के नहीं जर्जमेंट आते नहीं नहीं, उनसे updated भी रहना है, क्योंकि law बदलता है रहता है, आज एक जर्जमेंट आया, पता चला कि पांच सल बाद बाद ओवरूल हो गया, कोई नहीं जर्जमेंट आया, बुक्स पढ़िये, जैसे law में बहुत अच्छा paper है, jurisprudence, legal philosophy, तो उधर भी थोड़ा सा आपका tilt है, कि थोड़ा सा हम law का philosophy पढ़े, तो वहां भी काफिया scope है, प्लस क्या है कि procedural law है, जैसे substantive law में property law है, property law बहुत matter करता है, property dispute तो बहुत सारा है, matrimonial disputes है, family law है, तो अगर आपको dispute पसंद है, hard work पसंद है, तो law आपके लिए पढ़ना पसंद है, तो law आपके लिए अच्छा है, मुझे लगता है कि almost तो सारे ही अमने area यहां पे cover कर ली है, job के भी और पढ़ाई के भी, next year मुझे लगता है जो बच्चे हैं, काफी भारी संख्या में या तो CLAT की exam देंगे, या फो जो भी independent exams है, अभी उनकी पास कुछ time है, अगर उने कुछ आपको संदेश देना हो, end time preparation को लेके तो क्या कहेंगे? end time preparation के लिए यह है कि मितलब अगर बात रख पाया है, जो current affairs है, उसको ब्रस अब करें, legal reasoning जो है उसको ब्रस अब करें, और थोड़ा बहुत English पे बहुत काम करें, मेरा emphasis is time and again English पेसलिये है, English जो है बहुत, law practice जो है इंडिया में, it is English oriented, everything is done in English, English बहुत अच्छा होता क्या है कि सामने, court के सामने, या फिर client को कितने अच्छे तरीके से अब deal कर पाया है, तो उसे language पर कमांड होना बहुत जुरूरी है, तो यह भी है कि मान लिजे कि अगर इस एरिया में काम करें, legal reasoning है, English है, current affairs है, थोड़ा बहुत जो basics of law है, law of thoughts, जैसे law school में पहले semester में एक paper पढ़ाते है, law of thoughts, हिंदी में कहते है, apikrit vidhi, basically it means wrong, कोई गलत काम हुए है, जो criminal नहीं है, जैसे है कि मतलब कोई आदमी कोई गलत काम किया, wrong हुआ है उससे, तो अगर छोटे level पह है, ज्यादा गलत high level का है, क्रिमिनल में गया, तब होता है कि culpability, बहुत serious offence है, offence है छोटा level का जो wrong है, अब तॉट्स में होता है, तो यह थोड़ा बहुत उसका basics पढ़ लें, कुछ maxims होते हैं, लेटिन में शुरुवात में जो हमने थोड़ा discuss कि किस तरीके से आप थोड़ा terms discuss कर लें उसके बारे में, और बाकी तो आपकी प्रिप्रेशन पर भी थोड़ा confidence होने के ज़रत है, अब यह कि previous year's question लेके practice करें, उसे यह होता है कि you feel comfortable, यह आपकी तयारी कितनी है, यह हार exam के लिए प्रिवियस year question paper, कितना आपका, एक knowledge में मिलती है sir, कि किस तरीकी के patterns हो सकते हैं, रविन जी आप हमारे कारेक्रम में आए, जिस तरीके से आपने स्कोर्स के बार में सारी जानकारी दी बच्चों को, काफी उन्हें मदत मिली होगी, मुझे खोद यहां पे काफी insight मिली, कि आपने कारेक्रम में देखा, कि अगर लौ के फील्ड में आपको करियर बनाना है, तो 12 के बाद भी आपके पास इंट्रेंस एक्राम के options हैं, आप पढ़ाई कर सकते हैं, और एक बार अगर आपने लौ की पढ़ाई कर ली हैं, तो उसके बाद career opportunities भी बहुत bright हैं, इसी के साथ हमें आज दीजे इजाज़त, हम आपसे फिर मिलेंगे और भी रहें के अगली कड़ी में, किसी और career opportunities के बारे में discuss करेंगे, तब तक के लिए नमस्कार.